Earth education Centre में आपका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ करेंगे 4 जनवरी के फर्स्ट शिफ्ट में हुए एग्जाम की फुल ANALYSIS करेंगे, किस टॉपिक से कितना सवाल आ रहे हैं और किस तरह के सवाल जीके में आज आए हैं। ANALYSIS देखने से आपको क्या फ़ायदा है, इसमें सारी बात का हम डिस्कशन करेंगे। एक सवाल आया था, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को कब दबा दबा दिया गया था? तो ये आप लोग ऑप्शन देख लीजिएगा, क्योंकि ऑप्शन के अनुसार एक साल बाद ही दबा दिया गया था। तो ऑप्शन के अनुसार आप लोग देख लीजिएगा कब दबा दिया गया था। दूसरा एक डैम से पूछा है, डैम से दो क्वेश्चन आज पूछ लिया गया। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर है? तो वह है नर्मदा नदी पर। यदि हम मेरा वीडियो आप लोग देखे होंगे, आरटीआई एक्ट लागू कब हुआ? 2005 ईस्वी में। ये हमने वीडियो दो दिन पहले ही अपलोड किया था योजना से रिलेटेड, और उसी से ये सवाल आया हुआ है। और यहाँ देखिए, सुकन्या समृद्धि योजना किसने लॉन्च किया? उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो नरेंद्र मोदी ही होंगे। यहाँ देखिए, यहाँ देखिए फिर कांग्रेस अधिवेशन से एक सवाल आ रहे हैं, कांग्रेस के बेलगांव अधिवेशन कब हुआ था? पिछले शिफ्ट में पूछ लिया था कि कांग्रेस के अधिवेशन जो हुआ था वो किस अधिवेशन में गांधी जी ने भाग लिया था? बेलगांव में हुआ था, जो द्वितीय में, और वो कब हुआ था? 1924 में। देखिए एक सवाल पूछा है, नीति आयोग की स्थापना कब हुई है? तो बहुत ही सिंपल सवाल है, 2015 को हुई थी। एक सवाल था, गांधी सागर डैम जो है वह किस राज्य में स्थित है? इसका सही आंसर होगा मध्य प्रदेश में। फिर से देखिए पूछ लिया गया कंप्यूटर से, यूआरएल का फुल फॉर्म पूछ लिया गया, यूनिफॉर्म रिसोर्सेस लोकेटर होता है। और एक सवाल पूछ लिया, यूनेस्को के कितने वर्ल्ड हेरिटेज में अभी तक शामिल किया गया है? तो ये ऑप्शन के अनुसार आप लोग इसे कमेंट सेक्शन में बताएं कि इसका आंसर क्या होगा। एक सवाल था, पोखरण टेस्ट का ऑपरेशन जब चल रहा था तो उसका नाम क्या था? उसका नाम था क्या? उस ऑपरेशन का नाम था स्माइलिंग बुद्धा। सांची का स्तूप किसने बनवाया था? तो अशोक के द्वारा बनवाया गया था सांचू के सांची का स्तूप। एक सवाल था हिस्ट्री से, अकबर का राजाभिषेक कब हुआ था? तो 1556 ईस्वी में। और एक सवाल था मैथ से, पांच हजार रुपये की धनराशि दस परसेंट की दर से एसआई और सीआई का अंतर पूछ लिया गया था। रेट दे दिया हुआ है, टाइम दे दिया हुआ है तीन साल के लिए।
सबसे पहले हाई कोर्ट की स्थापना कहाँ बना था? तो आपको पता है सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में सबसे पहले कलकत्ता में बना बना था high court. One B missile DRDO ने कब लॉन्च किया? ये आप लोग ऑप्शन के अनुसार बता दीजिएगा कि इसका आंसर क्या होगा। एक मृत्यु से भी पूछा गया, हाल ही में मृत्यु हुई वो किस चीज से संबंधित है? तो ये आप लोग ऑप्शन नहीं मिला है इसका, तो आप लोग ऑप्शन के अनुसार क्या इसका आंसर है। और एक इस तरह से डायग्राम से क्वेश्चन आ रहे हैं, क्रिकेट, फुटबॉल और हॉकी, ये सब इस तरह का क्वेश्चन भी आ रहे हैं। मनुष्य के बॉडी का पीएच वैल्यू क्या होता है? तो यहाँ देखिए मनुष्य के बॉडी का पीएच वैल्यू पूछा है, तो क्या होता है? 7.35 से लेकर 7.45 के बीच में होता है। अब एक ओलंपिक से रिलेटेड क्वेश्चन था कि सबसे पहले ओलंपिक कब हुआ, या एक कैंडिडेट के द्वारा बताया गया कि भारत ने ओलंपिक में कब भाग लिया। अब दो, दोनों में से कौन सा क्वेश्चन है आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। हाल ही में किसे अर्जुन अवार्ड मिला है? तो पता है हाल ही में अभी 5 अर्जुन अवार्ड मिला है। रोहित शर्मा, ये क्वेश्चन भी रिपीटेड है, 5, 2 मेल है और 3 फीमेल को मिला है, रानी रामपाल, रोहित शर्मा, विनेश फोगाट। देखिए एक क्वेश्चन रिपीट कर लिया गया है, बाइल जूस यानी पित्त रस को कहाँ से निकलता है? तो पता है यकृत लीवर से निकलता है। देखिए ये, ये क्वेश्चन भी पूछ ली, रिपीट कर दिया। फर्स्ट यंगेस्ट महिला कौन है जिसको नोबेल पुरस्कार मिला है? तो ये क्वेश्चन भी मलाला यूसुफजई को सबसे यंगेस्ट महिला है जिनको कि नोबेल पुरस्कार मिला है। साइमन कमीशन भारत कब आया था? 1928 में। साइमन कमीशन 1927 में बना था। ये कल हम इसका पीडीएफ जारी किए थे गांधी जी गांधी युग में, उसमें ये क्वेश्चन सीधे दिया हुआ था और वहां से डायरेक्ट ये क्वेश्चन, इसलिए हम बोलते हैं कि डिस्क्रिप्शन के नीचे हमारा Telegram का लिंक दिया है, वहां से जाकर आप चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहां आपको बहुत सारी पीडीएफ, इंपॉर्टेंट पीडीएफ भी प्रोवाइड कराई जाती है। संविधान संशोधन सबसे पहले कब हुआ था? संविधान संशोधन सबसे पहले कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में सबसे पहले संशोधन हुआ था। एक पूछ लिया था फूलगोभी कलीफ्लावर क्या है, एक लिंगी है, द्विलिंगी है, इसी तरह का क्वेश्चन एक आया हुआ था। एक सवाल था मच्छर के काटने से कौन सी बीमारी होती है? जीवाणु, विषाणु, टाइफाइड, इसी तरह का कुछ ऑप्शन था, तो आप लोग इसका आंसर दीजिएगा। एक इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन था, पंचवर्षीय योजना, प्रथम पंचवर्षीय योजना किस पर आधारित था, किस पर फोकस किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा कृषि पर।
यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि इनका लाभ वो भी उठा सके। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अप टू डेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।